अब देखिए दो फिगर यहाँ पे बने हुए हैं, तो इस फिगर को अभी आपको भूल जाना है, इस फिगर को नहीं देखना है। फिगर मैं इसलिए पहले बना लेता हूँ कि ताकि समय कम से कम लगे और फिगर भी हमारा अच्छा बने, क्योंकि क्लास जब हमारी स्टार्ट हो जाती है तो फिर उसके बाद फिगर जल्दी जल्दी बनाने में फिगर सही से बन नहीं पाता है। लेकिन उसके पहले आपको क्या करना है, ये वाला फिगर देखना है, ठीक है। इस फिगर में क्या किया गया है, एक तरह से जो पूरा ऑटोमोबाइल होता है, ठीक है, यानी कि एक जो जैसे ऑटोमोबाइल कार हो गया, ट्रक हो गया, उसका एक पूरा सिस्टम जो है दिखाया गया है, ठीक है। देखिए इंजन होता है, कार ले लीजिए, कार की बात हम लोग करते हैं सिंपल, ठीक है। कार में क्या होता है, इंजन होता है। इंजन हम लोगों ने क्या किया, पढ़ लिया, ठीक है, जो आपके सिलेबस में है। इंजन को कूल करने के लिए देखिए ये वाटर जैकेट है इंजन के चारों तरफ। इंजन को कूल करने के लिए क्या होता है, कूलिंग सिस्टम होता है। कूलिंग सिस्टम हम लोगों ने पढ़ लिया। इंजन से जुड़ा हुआ एक फ्लाईव्हील होता है, फ्लाईव्हील का क्या काम है ये हम लोगों ने पढ़ लिया। फ्लाईव्हील से क्या जुड़ा होता है, clutch. ध्यान से समझिएगा, पूरा एक कार का लेआउट मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। इंजन से क्या जुड़ा होता है, फ्लाईव्हील, और फ्लाईव्हील से क्या जुड़ा होता है, clutch. और इस clutch को ही हमको जो है आगे पढ़ना है आज के लेक्चर में। clutch के आगे क्या होता है, गियर बॉक्स, ठीक है, जो कि आपके सिलेबस में है नहीं, तो गियर बॉक्स फिर भी मैंने आपको यहाँ पे छोटा सा दिखा दिया है एक सिंपल वे में कि कैसे गियर बॉक्स हमारा काम करता है। गियर बॉक्स से जब आगे चलेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, सस्पेंशन सिस्टम। सस्पेंशन सिस्टम जो कि हमको क्या करना है, पढ़ना है, ये पीछे के पहिए में भी होगा, आगे के पहिए में भी होगा, सस्पेंशन सिस्टम। और यहाँ पे पहियों में, व्हील में क्या लगा होता है, ब्रेकिंग सिस्टम। ब्रेकिंग सिस्टम। अरे भैया ऐसा ही तो कोई कार का जो नॉर्मल लेआउट रहेगा ऐसा ही तो रहेगा। अब उसमें हम लोग सीट वगैरह थोड़ी दिखाएंगे, हम लोग क्या देखेंगे, अपना इंजीनियरिंग के पर्पज से देखेंगे जो जो चीज़ें हमको पढ़नी है। इंजन आपने पढ़ लिया, इंजन का कूलिंग सिस्टम आपने पढ़ लिया, ब्रेकिंग सिस्टम आप पढ़ चुके हैं। अब आपका बचता है clutch, और क्या बचता है, सस्पेंशन सिस्टम। और clutch हम लोग क्या करेंगे, clutch हम लोग आज पढ़ेंगे, एक आध लेक्चर हो सकता है clutch में और लगे, और इसके बाद आपका क्या बचेगा, इसके बाद आपका सिर्फ सस्पेंशन सिस्टम बचेगा। तो ये था नॉर्मल कार का लेआउट, आप इसको बना भी सकते हैं, ठीक है। अब देखिए clutch क्या होता है। clutch देखिए वह डिवाइस होता है जिसका उपयोग इंजन को ट्रांसमिशन से जोड़ने के लिए एवं अलग करने के लिए होता है। अगर ऑटोमोबाइल की भाषा में बोलें, clutch किसी भी ऑटोमोबाइल का वह भाग होता है जिसका उपयोग इंजन को गियर बॉक्स से जोड़ने एवं अलग करने के लिए जो है किया जाता है। ठीक है, यही होता है हमारा clutch. और clutch का उपयोग क्यों होता है, ठीक है, तो यहाँ पे clutch इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि चलती अवस्था में, जैसे अगर हमारे पास कोई मान लीजिए वर्कशॉप है, ठीक है, कोई हमारे पास इंजन है, उससे हमारा हमको क्या चलाना है, आटा चक्की भी चलाना है और हमको सरसों का तेल पेरने वाली मशीन को भी चलाना है। अब मान लीजिए हमारा इस इंजन से आटा चक्की की मशीन चल रही है, ठीक है, और बिना यहाँ पे पुली वाला सिस्टम होता है, शाफ्ट के ऊपर पुली लगी रहती है, आप लोग गए होंगे गेहूं पिसाने तो आप लोगों ने देखा होगा। अब हमको क्या करना है, उसी इंजन से सरसों का जो तेल पेरने वाली मशीन है उसको भी चलाना है। तो क्या आप बिना इंजन को बंद किए इस पुली पे पट्टा चढ़ा के उस तेल, सरसों का तेल पेरने वाली मशीन को चला सकते हैं? तो जी इसका जवाब है नहीं, आप नहीं चला सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इंजन को बंद करना पड़ेगा और फिर इस पुली पे पट्टे को चढ़ाना पड़ेगा और पट्टे को जो सरसों का तेल पेरने वाली मशीन है उससे कनेक्ट करना पड़ेगा और फिर आपको इंजन को चलाना पड़ेगा और तब आपका जो है गेहूं पीसने वाली मशीन यानी कि जो आटा पीसने वाली मशीन है वो भी चलेगी और सरसों का तेल पेरने वाली मशीन भी चलेगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या है, clutch नहीं है। clutch क्या है, एक ऐसी डिवाइस है जो इंजन की रनिंग अवस्था में ही, जो इंजन की रनिंग अवस्था में ही क्या करती है, ट्रांसमिशन को उससे जोड़ने और अलग करने का काम करती है। तो ये बात भी आपको जो है ध्यान रखनी है। clutch जो है आपका बाइक वगैरह में होता है, वैसे ही जो है सभी ऑटोमोबाइल में clutch होता है। तो clutch की जो है आप डिफिनीशन लिख लीजिए, लिखिए clutch वह डिवाइस है, यहाँ पे लिख लीजिए छोटा छोटा clutch, फिर उसके बाद हम लोग इस फिगर को समझेंगे। clutch वह डिवाइस है जिसका प्रयोग ट्रांसमिशन सिस्टम में, जिसका प्रयोग ट्रांसमिशन सिस्टम में इंजन को इंजन को ट्रांसमिशन से जोड़ने जोड़ने एवं अलग करने के लिए होता है, अलग करने के लिए होता है, ठीक है। ट्रांसमिशन से जोड़ने एवं अलग, यहाँ पे आप लिख लीजिए रनिंग अवस्था में, इंजन की रनिंग अवस्था में ब्रैकेट में लिख लीजिए, रनिंग अवस्था में जोड़ने व अलग करने के लिए जो है होता है। तो ये डिफिनीशन जल्दी से आप लिखिए, स्क्रीनशॉट आप इसका जो है ले सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे जो है clutch के टाइप्स के बारे में, कितने तरह के जो है clutch के प्रकार होते हैं ये आपको देखना है, और उसमें से क्या-क्या आपको पढ़ना है, कैसे प्रश्न बनते हैं वो मैं आपको बताऊंगा लास्ट में, ठीक है। तो अभी जो है हेडिंग डालिए types of clutch, types of clutch, ठीक है। ये जो मैंने आपको यहाँ पे अभी फिगर बनाया था उसमें जो clutch बनाया था वही इस clutch का क्या है, विस्तृत रूप है। इसको अगर clutch को अंदर खोलें तो आपको क्या मिलेगा, कुछ ऐसा सिस्टम मिलेगा, वही फिगर जो है यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। ये जो पूरा फिगर है किसका है, clutch का फिगर है, और ये जो हमारा फिगर है किसका है, गियर बॉक्स का फिगर है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे काम करता है। सबसे पहले आप लिखिए टाइप्स ऑफ clutch. पहला लिखिए सिंगल प्लेट clutch, ठीक है। दूसरा लिखिए मल्टी प्लेट clutch. देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। मल्टी प्लेट प्लेट clutch क्या होता है, दो तरह का होता है। कौन कौन सा, पहला होता है वेट और अगला क्या होता है ड्राई, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तीसरा देखिए क्या है, कोन clutch. अभी नाम लिखते जाइए, अभी मैं आपको पूरा आपको नहीं पढ़ना है, बस प्रश्न आपको इससे जिससे आ, आप अगर इसका नाम सुने रहेंगे तो इससे अगर एक दो प्रश्न कभी पूछेगा और वो प्रश्न आपको याद है तो आप आसानी से कर ले जाएंगे, और आपको नाम ही नहीं पता है तो आप कहेंगे भैया अरे ये कौन सा clutch है, कोन clutch. अगला है सेंट्रीफ्यूगल clutch, C E N T R I F U G A L, clutch, ठीक है। हिंदी में भी आपको लिखा रहेगा सेंट्रीफ्यूगल clutch, इसका कोई हिंदी उस तरीके से नहीं होता। अगला लिखिए semi centrifugal clutch, semi centrifugal clutch. छठे नंबर पे आप लिखेंगे conical spring clutch, conical spring clutch, और इसको एक नाम से और जानते हैं, किस नाम से? डायाफ्राम clutch, डायाफ्राम clutch, ठीक है। सातवें नंबर पे आप लिखेंगे पॉजिटिव clutch, पॉजिटिव clutch. इसमें कौन सा clutch होता है? इसमें जो है दो तरह के जो है clutch आते हैं। पहला आता है डॉग clutch और इसमें कौन सा आता है? स्प्लाइन clutch. देखिए मैं आपको पहले भी कह रहा हूँ, घबराना नहीं है देख के कि इतने टाइप होते हैं तो घबरा गए। अभी आपको मैं इतने अच्छे से क्लियर कराऊंगा, प्रश्न भी कराऊंगा कि सभी चीज़ें आपको जो है क्लियर हो जाएंगी। आठवां लिखिए क्या है, देखिए आठवां है हाइड्रोलिक clutch. ये महंगी गाड़ियों में उपयोग होता है, सस्ती गाड़ियों में उपयोग नहीं होता है, ठीक है। ये प्रश्न भी पूछता है हाइड्रोलिक clutch का उपयोग कहाँ पे होता है, तो हाइड्रोलिक clutch का उपयोग महंगी गाड़ियों में होता है। नौवां क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक clutch, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक clutch. अगला लिखिए, थोड़ा जल्दी जल्दी देख लेते हैं। दसवां है वैक्यूम clutch, वैक्यूम clutch, ठीक है। ग्यारहवें नंबर का लिखिए over running clutch, over running clutch या फ्री व्हील clutch, ठीक है। ये हो गया जो है इतने इतने जो है क्या होते हैं, clutch के जो है टाइप्स होते हैं। अब देखिए इनका जो है नाम बताने का पर्पज क्या है, पहला पर्पज, ठीक है। पहली बात तो यह है कि अगर इन सब clutch से प्रश्न पूछेगा, चाहे एकदम सिंपल ही पूछे, तो अगर आपको नाम ही नहीं पता रहेगा इस clutch का, जितने टाइप मैंने बताए, तो क्या आप उस प्रश्न को कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, ठीक है। क्या आप उस प्रश्न को कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे।
ठीक है, तो सभी clutch का जो है नाम जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखिए इन सब clutch से क्या होता है, एक एक प्रश्न दो दो प्रश्न ऐसे बनता है। ठीक है, जो मैक्सिमम प्रश्न रहता है वो तो clutch के फंक्शन से बनता है, कैसे काम करता है, लेकिन जो ये टाइप्स ऑफ clutch हैं उससे एक एक दो दो प्रश्न जो है बनता है। तो सभी पूरे टाइप्स को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस जो वही एक एक दो दो प्रश्न बनते हैं वही आपको पढ़ने की ज़रूरत है। तो उसको मैं कुछ लास्ट में आपको प्रश्न जो है करा भी दूंगा पंद्रह बीस, और बाकी जो है आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे सभी प्रश्न। ठीक है, अगर clutch की बात करें तो टोटल चालीस से पचास प्रश्न आप मान के चलिए कि पूरे जो है clutch का टॉपिक है आपके लेवल के चालीस से पचास प्रश्न बनते हैं। ठीक है, और आपसे एग्जाम में कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन से चार प्रश्न इससे जो है clutch से पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, तो आप इस टॉपिक को जो है अच्छे से पढ़िए। अब आइए शुरू करते हैं हम लोग clutch. सबसे पहले देखेंगे इसके पार्ट्स के बारे में, कौन-कौन से जो है इसके पार्ट्स हैं। तो सबसे पहले आप समझिए ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, ये है क्रैंक शाफ्ट। ठीक है, जो कि हमारी कहाँ से आई है, इंजन से। यहाँ कहीं क्या लगा होगा, इंजन। इंजन से जो पावर जनरेट होगी वो कहाँ पे जाएगी, क्रैंक शाफ्ट पे, और क्रैंक शाफ्ट से आगे जानी है व्हील तक। कैसे जाएगी आइए हम लोग देखते हैं। क्रैंक शाफ्ट से जो पावर होती है कहाँ पे जाती है, फ्लाई व्हील में। फ्लाई व्हील में आपको इंजन में पढ़ा चुका हूं कि फ्लाई व्हील का क्या काम होता है, एनर्जी को स्टोर करने का काम होता है। फ्लाई व्हील से जुड़ी हुई हमारी एक प्लेट होती है जिसको हम लोग बोलते हैं clutch प्लेट। बहुत ही ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट है ये सभी चीज़ें। सबसे पहले क्रैंक शाफ्ट, क्रैंक शाफ्ट के बाद फ्लाई व्हील, फ्लाई व्हील के बाद clutch प्लेट, clutch प्लेट के बाद जो अगली प्लेट आती है वो क्या होती है, प्रेशर प्लेट, प्रेशर प्लेट। ठीक है, और प्रेशर प्लेट के बाद एक और प्लेट आती है जिसको आप लोग डायाफ्राम प्लेट भी बोल सकते हैं या डायाफ्राम स्प्रिंग भी बोल सकते हैं। जो ब्लू कलर से दिखाया गया है ये हमारा क्या है, डायाफ्राम स्प्रिंग। ठीक है, और यहाँ पे ऊपर आप लोग हेडिंग डाल लीजिए, ये जो clutch है ये कौन सा clutch है, ये है सिंगल प्लेट clutch. ठीक है, जैसे मैंने भी आपको डिफरेंट टाइप्स बताया उसमें क्या था, एक सिंगल प्लेट clutch था ना, तो वही आज हम लोग पढ़ रहे हैं, सिंगल प्लेट clutch को पढ़ रहे हैं। यहाँ पे ये वाला जो पार्ट आपको पूरा दिख रहा है, ये वाला पार्ट, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रिलीज बियरिंग। ठीक है, ध्यान से एक एक पार्ट को समझिएगा। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ ये क्या है, रिलीज बियरिंग, रिलीज बियरिंग, ठीक है। और ये क्या होता है, एक तरह का बॉक्स होता है। ये जो हमारा पूरा गियर क्या होता है, गियर जिसमें रहते हैं वो क्या रहता है, एक बॉक्स में बंद रहता है, जिस बॉक्स को हम लोग क्या बोलते हैं, गियर बॉक्स। यहाँ पे आप लिख लीजिए गियर बॉक्स, ठीक है। और गियर बॉक्स से फिर जो पावर आगे निकलती है, यहाँ से देखिए जो पावर आगे निकल रही है वो कहाँ पे जा रही है, व्हील में। ये क्या है, व्हील। कार का जो पिछला दो पहिया है वो मैंने आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास किया है। ये लगभग क्या होती है, यहाँ पे आप लिख भी ली, यहाँ पे आप लिख लीजिए फ्लाई व्हील लिखा तो है, ठीक है, फ्लाई व्हील नहीं तो आप यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं फ्लाई व्हील, ठीक है। इतनी चीज आप समझ गए। और यहाँ पे देखिए जो रेड कलर से आपको दिखाया गया है, रेड कलर से जो पार्ट दिखाया गया है, ये क्या है, फ्रिक्शन लाइनिंग, ठीक है। यहाँ पे आप इसको लिख लीजिए, लाइनिंग बोलते हैं इसको, फ्रिक्शन लाइनिंग भी बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लिखिए फ्रिक्शन लाइनिंग, फ्रिक्शन लाइनिंग, ठीक है। इतने जो है क्या होते हैं आपके clutch के पार्ट होते हैं। अब काम कैसे करते हैं यही हमको जो है समझना है। देखिए होता क्या है कि सबसे पहले जो इंजन से जो पावर आती है कहाँ पे, क्रैंक शाफ्ट में आती है, और क्रैंक शाफ्ट से कहाँ पे आती है, फ्लाई व्हील में आती है। अब आप जनरल वे में समझिए कि आप बाइक चला रहे हैं, जब तक आप अगर clutch दबाए रहेंगे, अगर आपने clutch दबाया हुआ है तो क्या आप कितना भी एक्सेलेरेटर लेंगे तो क्या आपकी बाइक आगे बढ़ेगी? जब आप clutch छोड़ेंगे भैया तभी तो बाइक आगे बढ़ेगी। तो सिंपल जो है वही काम करता है clutch. अगर आपने दबाया तो clutch क्या कर देगा, ये जो पूरा ट्रांसमिशन सिस्टम है, ये पूरा जो आगे पूरा व्हील पे जो पावर जा रही है जिससे हमारा व्हील चल रहा है, उसको क्या कर देगा, अलग कर देगा। उसके बाद आप clutch दबाने के बाद आप कितना भी एक्सेलेरेटर लेंगे तो इंजन यहाँ पे चलता रहेगा, फुल स्पीड में चलेगा जितना आप एक्सेलेरेटर देंगे, लेकिन जो इंजन की पावर है वो क्या होगी, आपके व्हील पर ट्रांसमिट नहीं होगी। देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट क्या होता है, क्लच प्लेट के ऊपर होती है फ्रिक्शन लाइनिंग।
और जो यहाँ पे ये फ्लाई व्हील होता है, फ्लाई व्हील पे भी होता है फ्रिक्शन लाइनिंग। फ्रिक्शन लाइनिंग का मतलब समझ रहे हैं कि यहाँ पे ऐसे मटेरियल का उपयोग किया जाता है, ये जो रेड कलर का है, फ्लाई व्हील क्ल-, फ्लाई व्हील और क्लच प्लेट के बीच में और क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट के बीच में एक ऐसे मटेरियल का उपयोग किया जाता है, फ्रिक्शन मटेरियल का। फ्रिक्शन मतलब होता है घर्षण, घर्षण युक्त मटेरियल का प्रयोग किया जाता है जो क्या कर देता है, घर्षण को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। अब घर्षण को जब बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा तो दोनों पार्ट क्या होंगे, साथ में घूमेंगे। जैसे आप लोगों ने ब्रेक में देखा था ना, ब्रेक लाइनिंग का सेम वही काम यहाँ पे होता है। ये जो हमारा फ्रिक्शन लाइनिंग होती है इसका काम होता है। फ्लाई व्हील के आगे लगा होता है क्या, क्लच प्लेट। क्लच प्लेट के आगे लगा होता है प्रेशर प्लेट। ध्यान से समझिए, आप अपनी लैंग्वेज में लिख भी सकते हैं। प्रेशर प्लेट का क्या काम होता है, जो हमारी ये क्लच प्लेट है, ठीक है, जो हमारी ये क्लच प्लेट है, इसके ऊपर प्रेशर बना के रखना। इसके ऊपर क्या करना, इसके ऊपर प्रेशर बना के रखना। इसके ऊपर जब ये प्रेशर बना के रखेगा भैया, तभी फ्लाई व्हील से क्या जुड़ा रहेगा, क्लच प्लेट जुड़ा रहेगा। क्लच प्लेट से क्या जुड़ा रहेगा, पावर प्रेशर प्लेट जुड़ा रहेगा। और प्रेशर प्लेट आगे किससे जुड़ा रहेगा, रिलीज बियरिंग से। और रिलीज बियरिंग आगे जुड़ा रहेगा शाफ्ट से। यानी कि अगर फ्लाई व्हील घूमेगा और ये प्रेशर प्लेट इस पे प्रेशर बनाया हुआ है तो ये हमारा पूरा जो है आगे का सिस्टम भी चलेगा, ठीक है। लेकिन अगर प्रेशर प्लेट पर से प्रेशर हटा दिया जाए, ठीक है, प्रेशर प्लेट पर से क्या कर दिया जाए, प्रेशर को हटा दिया जाए, तो जो हमारा ये क्लच प्लेट है ये भी क्या हो जाएगा, इस फ्लाई व्हील से अलग हो जाएगा। और जब फ्लाई व्हील से अलग हो जाएगा तो इसका मतलब फ्लाई व्हील किससे जुड़ा है, इंजन से। जब फ्लाई व्हील से अलग हुआ तो इसका मतलब इंजन से अलग हो गया। तो जो यहाँ पे फ्लाई व्हील तो घूमता रहेगा, लेकिन फ्लाई व्हील की जो पावर है वो आगे पहिए पे ट्रांसमिट नहीं होगी। अब इसके लिए हम लोग जब क्लच दबाए रहते हैं तो क्या रहता है, ये जो क्लच प्लेट है ये इस फ्लाई व्हील से अलग रहती है। तो अब ऐसा हम लोग कैसे करते हैं, किसकी सहायता से करते हैं, तो ऐसा हम लोग करते हैं डायाफ्राम स्प्रिंग की सहायता से। ये देखिए इस तरह का कुछ होता है, एक प्लेट ही होती है, बस ये प्लेट क्या होती है, उत्तल होती है, यानी कि उठी हुई होती है। इधर वाले में देखिए, और इसके ऊपर क्या कटे होते हैं, ऐसे जो है स्लॉट्स कटे होते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है, ऐसे जो है स्लॉट्स कटे होते हैं। तो अब देखिए होगा क्या, यहाँ पे जब ये रिलीज बियरिंग है और यहाँ पे आगे क्या लगा रहेगा ऊपर, ये, ये है हमारा क्लच पेडल, समझ रहे हैं। जब हम इस क्लच पेडल को दबाएंगे तो क्लच पेडल क्या करेगा, इस जो हमारा रिलीज बियरिंग है, रिलीज बियरिंग की सहायता से जो हमारी डायाफ्राम स्प्रिंग है या डायाफ्राम प्लेट है, इसको अंदर की तरफ प्रेस करेगा।
देखिए भैया, अब कोई इस तरह की चीज़ होती है, जैसे मैंने एग्जांपल के लिए आप आपको समझाने के लिए क्या लिया हुआ है, एक प्लेट लिया हुआ है, ठीक है। प्लेट देखिए कुछ इस तरह की प्लेट आपको दिख रही है, देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमने इसको अगर यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, प्लेट को हमने यहाँ पे लगा दिया और यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, इस जो पैडल की सहायता से क्या कर रहे हैं, इस डायाफ्राम स्प्रिंग को बीच में यहाँ पर क्या कर रहे हैं, बीच में यहाँ पर प्रेशर अप्लाइड कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा मैं तिरछा करके दिखा देता हूँ ताकि आपको चीज़ें अच्छे से दिखे। अब देखिए जब आप इस पे अंदर की तरफ प्रेशर लगाएंगे, यानी कि आप एग्जाम्पल कोई भी अपना जो है घर में भी कोई चीज़ मटेरियल लेके देखिएगा, ये तो चीनी मिट्टी की प्लेट है, टूट जाएगी। जैसे कोई इलास्टिक मटेरियल होगा, डक्टाइल मटेरियल होगा, जब आप उसको बीच में बीच में जब प्रेशर अप्लाइड करेंगे तो उसके किनारे क्या होंगे, बाहर की तरफ फैलेंगे। बाहर की तरफ फैलेंगे तो क्या होंगे, जगह बनाएंगे। यानी कि ये जो इसके किनारे हैं, जो ये डायाफ्राम स्प्रिंग है, इसके जो किनारे हैं वो बाहर की तरफ मूव करेंगे। अगर आप इसको अंदर की तरफ जो है प्रेशर अप्लाइड करेंगे इसके प्लेट के, तो ये इसके जो किनारे हैं ये बाहर की तरफ मूव करेंगे। ठीक इसी सिद्धांत का जो है प्रयोग, प्रयोग हम लोग क्या करते हैं, इस डायाफ्राम स्प्रिंग में करते हैं। जब clutch से क्या करते हैं, इसको जब अंदर की तरफ क्या करते हैं, अंदर की तरफ दबाते हैं, तो यहाँ पे इसके जो किनारे हैं ये क्या होते हैं, बाहर की तरफ मूव करते हैं, यानी कि इस डायरेक्शन में जो है मूव करते हैं। और जब इस डायरेक्शन में मूव करते हैं तो प्रेशर प्लेट से जो क्या होता है, प्रेशर क्या होता है, कम हो जाता है। और प्रेशर प्लेट से जब प्रेशर कम होता है तो प्रेशर प्लेट भी क्या करती है, इधर की तरफ जो है मूव करती है। और जब इधर की तरफ मूव करेगी तो clutch प्लेट भी इधर की तरफ मूव करेगी और क्या हो जाएगी, इस फ्लाई व्हील से अलग हो जाएगी। और जो हमारा पावर या जो गति का ट्रांसमिशन है वो इंजन से इस गियर बॉक्स तक नहीं हो पाएगा और हमारा जो व्हीकल है वो नहीं चलेगा। और जब हम लोग क्या कर देंगे, clutch को रिलीज कर देंगे, तो ये जो स्प्रिंग है फिर अपनी जगह पर आ जाएगा, फिर इस पूरे सिस्टम पे प्रेशर इधर की तरफ अप्लाइड करेगा, फिर हमारा जो ये clutch प्लेट है फ्लाई व्हील से कनेक्टेड हो जाएगा और हमारा जो मशीन है या जो भी ऑटोमोबाइल है वो क्या होने लगेगा, वो चलने लगेगा। ये यहाँ पे जो प्लेट दिखाई गई है इसको क्या बोलते हैं, कवर प्लेट, ये भी आप याद रखिए, कवर प्लेट, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हमारा जो है clutch काम करता है। अब देखिए आगे क्या होता है, गियर बॉक्स होता है। गियर बॉक्स आप लोगों ने क्या किया होगा, चेंज किया होगा। बाइक चलाते हैं तो बार बार गियर चेंज करते हैं, जिससे हमारी जो है बाइक की स्पीड क्या होती है, नियंत्रित होती है। तो गियर बॉक्स देखिए कुछ ऐसा ही होता है। हमारे क्या होते हैं, कुछ जो गियर होते हैं वो क्या होते हैं, इस ड्रिवन शाफ्ट पर लगे होते हैं और यहाँ पे एक शाफ्ट और होती है जिसपे भी क्या होते हैं, कुछ गियर लगे होते हैं। अब देखिए जब हम लोग गियर चेंज करते हैं, गियर चेंज में हम लोग क्या करते हैं, यही जो गियर है एक दूसरे से कनेक्ट कराने का काम करते हैं। मान लीजिए पहले हमको क्या करनी है, गाड़ी धीरे स्पीड पर चलानी है, तो ये हमारा पहला गियर है, हमने इस वाले गियर को जो इस वाले गियर से कनेक्ट कर दिया। अब आप ध्यान से समझिएगा गियर काम कैसे करता है। देखिए ये गियर क्या है, छोटा है, और जहाँ पे ये रेड दिखाया गया है इसका मतलब यहाँ से दूसरा गियर शुरू हो जाता है। यहाँ पे देखिए ये वाला जो गियर है क्या है, छोटा है, और ये वाला जो गियर है जो पहिए को चला रहा है वो क्या है, बड़ा है। इसका मतलब अगर आप इंजन को देखिए, इसका मतलब जब ये दोनों गियर मैच करेंगे तो कुछ इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है, जब एक दूसरे से मिलेंगे तो ऐसे होंगे फ्रंट व्यू में। ये गियर देखिए कई चक्कर जब घूम जाएगा, ये पता चला पांच चक्कर घूमेगा तो ये गियर जो है कितना घूमेगा, एक चक्कर ही घूमेगा। समझ रहे हैं, क्योंकि ये वाला गियर छोटा है, ये वाला गियर क्या है, बड़ा है। यहाँ पे गियर रेशियो इसको बोलते हैं, गियर रेशियो इसको बोलते हैं। तो ये बहुत थोड़ा सा समझना कॉम्प्लिकेटेड है। इसी तरीके से क्या है, देखिए ये बड़ा गियर है। अब हमको क्या करना है, अपनी कार को हाई स्पीड पर चलाना है। तो देखिए ये क्या है, ये गियर क्या है, बड़ा है, और ये जो गियर जो हमारे व्हील को चला रहा है क्या कर रहा क्या है, छोटा है। तो देखिए ये गियर क्या करेगा, चार ही चक्कर घूमेगा, लेकिन ये जो छोटा वाला गियर है ये इसके चार चक्कर घूमने में क्या हो जाएगा, कई चक्कर घूम जाएगा, बीस चक्कर घूम जाएगा। और फिर जब ये बीस चक्कर घूमेगा तो इसी से तो हम लोग व्हील चला रहे हैं, तो फिर क्या होगा, ये हमारा जो व्हील है वो ज़्यादा स्पीड से चलेगा। फिर इसी तरीके से तीसरा, चौथा, पांचवा गियर रहता है। इस हिसाब से क्या रहता है, गियर में अरेंजमेंट रहता है, हमको जितनी स्पीड पर जो है अपनी बाइक को जो है चलाना रहता है। ठीक है, अब ये उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी फिगर्स के हिसाब से। तो आप इसका फिगर का स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए और एक बार फिर से समझने का प्रयास करिए। सबसे पहले देखिए क्या है, यहाँ पे इंजन है, इंजन के बाद क्रैंक शाफ्ट है, क्रैंक शाफ्ट के बाद फ्लाई व्हील है, फ्लाई व्हील के बाद क्या है, फिगर से बहुत ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। आपसे पूछेगा कि क्लच प्लेट कहाँ पर लगी होती है, बताइए। क्लच प्लेट कहाँ पे लगी होती है, बताइए। सिंगल प्लेट क्लच प्लेट में क्लच, सिंगल प्लेट जो क्लच होता है उसमें क्लच प्लेट कहाँ पे लगी होती है, तो आपको बताना है फ्लाई व्हील और प्रेशर प्लेट के जो है बीच में लगी होती है। आपसे पूछेगा कि प्रेशर प्लेट कहाँ पे लगी होती है, तो क्लच प्लेट और डायाफ्राम जो स्प्रिंग है उसके बीच में लगी होती है। अब आप यहाँ पे जो ये प्रेशर प्लेट है, ठीक है, सॉरी, जो यहाँ पे क्लच प्लेट है उसका एक भी टॉप व्यू देखिए। जैसे आप लोगों ने इस डायाफ्राम स्प्रिंग का जो है देखा, इसी तरीके से क्लच प्लेट का भी देखिए। क्लच प्लेट में भी किसी किसी क्लच प्लेट में भी क्या लगी होती है, स्प्रिंग लगी होती है।
इस तरीके से, ठीक है। क्लच प्लेट में फ्रिक्शन लाइनिंग के साथ साथ क्या लगी होती है, स्प्रिंग भी अंदर इस तरीके से कुछ लगी होती है। ये आपसे प्रश्न पूछता है कि ये किस तरह की स्प्रिंग होती है, तो ये होती है स्पाइरल स्प्रिंग, ठीक है। अभी मैं आपको प्रश्न लिखा रहा हूँ, परेशान मत होइए, कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के माध्यम से मैं आपको प्रश्न लिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न बनता है। क्या काम होता है मैंने आपको बता दिया। इस पर फ्रिक्शन लाइनिंग होती है क्लच प्लेट पे, जो क्या करती है, इस फ्लाई व्हील की पावर को ट्रांसमिट करने का काम करती है। प्रेशर प्लेट क्या काम करती है, इस क्लच प्लेट के ऊपर प्रेशर बना के रखती है। डायाफ्राम स्प्रिंग का क्या, क्या काम होता है, डायाफ्राम स्प्रिंग का ये काम होता है कि जब हमको लोग को क्लच लगा के यानी कि अलग करना होता है तो हम लोग क्लच दबाते हैं, तो जब ये अंदर की तरफ मूव करता है तो इसके बाहर के जो किनारे हैं वो बाहर की तरफ मूव करते हैं और प्रेशर प्लेट पर से प्रेशर को रिलीज कर देते हैं और हमारा जो, अ, ये सिस्टम है पूरा ये क्या होता है, इंजन से अलग हो जाता है। और इस प्रकार ऑटोमोबाइल में पावर का ट्रांसमिशन होता है। अब आपके दिमाग में आते हैं प्रश्न, तो डाल लीजिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु, हेडिंग डाल लीजिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु, तो उसके माध्यम से हम लोग क्या लिखेंगे, प्रश्नों को लिखेंगे। देखिए पहला जो पॉइंट है इसमें आपसे पूछा है ड्रिवन मेंबर को किस नाम से जानते हैं। तो ड्रिवन मेंबर को किस नाम से जानते हैं, प्रेशर प्लेट, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा कि ड्रा-, ड्राइवर और ड्रिवन में अंतर क्या होता है। ड्राइवर का मतलब होता है जो चलाता है और ड्रिवन का मतलब है जिसको चलाता है। ध्यान से समझिएगा कि जैसे इंजन की शाफ्ट है, इंजन है, तो इंजन क्या है, ड्राइवर। किसको चला रहा है, क्लच को। तो क्लच का क्या हो गया, ड्रिवन हो गया। और क्लच में क्या होता है, प्रेशर प्लेट होता है। तो यहाँ पे प्रेशर प्लेट ऑप्शन में जो है दिया था, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रेशर प्लेट का ऑप्शन सही हो जाएगा। क्योंकि क्या है, क्लच क्या है, ड्रिवन मेंबर है। क्या क्लच के पास अपनी कोई पावर है, क्या वो अपने से चल रहा है? नहीं, वो उसको कौन चला रहा है, इंजन। तो इंजन क्या हो गया, ड्राइवर। और क्लच इंजन की सहायता से चल रहा है तो क्या हो गया, ड्रिवन। तो ड्राइवर और ड्रिवन आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा जो पॉइंट है कि क्लच तथा कवर की पूरी असेंबली किसके साथ घूमती है, तो किसके साथ घूमती है, क्रैंक शाफ्ट के साथ घूमती है, ठीक है। अगर हमारा कनेक्टेड है क्लच तो क्लच तथा कवर, कवर यानी कि कवर प्लेट मैंने आपको बताया था, कवर प्लेट की पूरी असेंबली किसके साथ घूमती है, क्रैंक शाफ्ट के साथ घूमती है। सभी क्या है, प्रश्न है जिसको मैं आपको वन लीनियर के माध्यम से आपको लिखा रहा हूं, ठीक है। ये सभी प्रश्न है प्रीवियस एग्जाम से पूछे गए। तीसरा जो है, ऑपरेटिंग मेंबर में क्या क्या सम्मिलित होता है जो क्लच को क्या करते हैं, ऑपरेट करने का काम करते हैं। तो इसमें होता है फुट पैडल, यहाँ पे कार की बात हो रही है, ठीक है, बाइक में तो हैंड वाला होता है। फुट पैडल होता है, लिंकेज होते हैं, लिंकेज, और क्या होती है, रिलीज बियरिंग, जो मैंने अभी आपको बताया था, रिलीज बियरिंग, और ये सभी चार ऑप्शन इस तरीके से रहेंगे। तो आप किस पे टिक करेंगे कि ऑपरेटिंग मेंबर में क्या-क्या सम्मिलित होते हैं जो clutch को ऑपरेट करते हैं, तो फुट पैडल होता है, लिंकेज होता है और रिलीज बियरिंग होता है। चौथा प्रश्न आपसे पूछा है कि कौन clutch का मान कितना होने पर clutch के जाम होने की संभावना रहती है। तो इसमें यहाँ पे कौन clutch का मान कितना हो, clutch जो एंगल होता है वो क्या होना चाहिए, 20 डिग्री से अगर कम हो जाएगा तो हमारा जो कोन clutch है वो क्या हो जाएगा, जाम हो सकता है। पांचवा है कि clutch कार्य करता है, ठीक है, clutch क्या कार्य करता है, तो आप समझ गए होंगे, इंजन को, इंजन के संबंध को, संबंध को गियर बॉक्स से, गियर बॉक्स से जोड़ना एवं तोड़ना, ठीक है, यानी कि जोड़ना अलग करना वही एक चीज है, जोड़ना एवं तोड़ना। तो clutch क्या का-, काम करता है, इंजन के जो संबंध को गियर बॉक्स, गियर बॉक्स आपने मैंने, मैंने आपको दिखाया था, उससे संबंध को तोड़ना एवं जोड़ना। अगला छठवां प्रश्न है, किसके साथ clutch असेंबली फिट रहती है, तो किसके साथ clutch असेंबली फिट रहती है, फ्लाई व्हील के साथ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा डाउट वाले प्रश्न जो दोनों में लिखे हैं मैंने, यहाँ पे आपको पूछा है clutch तथा कवर की पूरी असेंबली किसके साथ घूमती है, तो क्रैंक शाफ्ट के साथ घूमती है। और किसके साथ फिट रहती है, किसके साथ जुड़ी हुई रहती है, तो वो फ्लाई व्हील के साथ जुड़ी हुई रहती है। तो यहाँ पे यह क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। सातवां है कि clutch का प्रयोग होता है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिया रहेगा गाड़ी धीमी करते समय, ठीक है, गाड़ी जब हम लोग धीमी करते हैं तो क्या करते हैं, clutch का प्रयोग उस समय करते हैं। अगला जो है गियर बदलते समय, गियर बदलते समय, जब गियर बदलते हैं तब भी हम लोग clutch का प्रयोग करते हैं। तीसरा क्या है, ब्रेक लगाते समय, ठीक है, ये सभी चीजें व्यवहारिक हैं, ठीक है। जब आप ब्रेक लगाते हैं तो क्या, अ, clutch नहीं दबाते हैं, clutch छोड़े रहते हैं, clutch छोड़े रहेंगे तो भैया एंगेज रहेगा तो गाड़ी आपकी कहाँ से धीमी होगी। तो तीनों ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे। clutch का प्रयोग कब होता है, गाड़ी धीमी करते समय, गियर बदलते समय, और तीसरा पॉइंट है ब्रेक लगाते समय। अब आइए कुछ और पॉइंट्स देखते हैं। पॉइंट नंबर आठ, देखिए आठवां पॉइंट है, सेमी सेंट्रीफ्यूगल क्लच किस फोर्स पर कार्य करता है? स्प्रिंग फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दोनों पर। देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि जितने टाइप्स बताए उसका एक पर्पस था कि वहां से एक एक प्रश्न पूछ लेता है। अब पता चला आपको नाम ही नहीं पता है, नाम ही नहीं सुना है, तो आप प्रश्न कर ही नहीं पाएंगे और आपका दिमाग एकदम जो है घूम जाएगा। अगला देखिए नौवां पॉइंट है कि वेट क्लच कहलाता है। वेट क्लच कौन कहलाता है? जिसकी प्रेशर प्लेट, जिसकी प्रेशर प्लेट ऑयल में डूबी रहती है, ठीक है। जिसकी प्रेशर प्लेट क्या है, यानी कि ऐसा क्लच जिसकी जो प्रेशर प्लेट है ऑयल में डूबी हुई है, उस क्लच को हम लोग क्या कहते हैं? वेट क्लच कहते हैं। अब ऐसा क्यों होता है भैया? देखिए क्लच किस पर काम करता है? फ्रिक्शन पर काम करता है। जब फ्रिक्शन होता है, घर्षण होता है, तो वहां पे उष्मा उत्पन्न होती है, जैसा कि हमारा ब्रेकिंग सिस्टम में हो रहा था। जब पहिया आप रोकेंगे, मैकेनिकल एनर्जी क्या होगी, हीट जो है किसमें कन्वर्ट होगी, उष्मा ऊर्जा में, यानी कि हीट एनर्जी में कन्वर्ट होगी। उसी तरीके से जब अचानक जो है क्लच आप छोड़ते हैं, क्लच इंगेज करते हैं, तो जब फ्लाई व्हील से कवर प्लेट, क्लच प्लेट क्या होती है, लगती है, तो वहां पे क्या होता है, फ्रिक्शन होता है, जिसके कारण हीट जनरेट होती है। तो जैसे भारी वाहन है, वाहन है या हमेशा चलने वाले वाहन है, तो वहां पे क्या होता है, जो हीट को एब्जॉर्ब करने के लिए ऑयल का उपयोग किया जाता है, जिससे हमारी क्या होती रहती है, थोड़ी बहुत कूलिंग होती रहती है। यहाँ पे दसवां प्रश्न पूछा है कि मल्टी प्लेट क्लच में क्या होता है। तो मल्टी प्लेट क्लच में क्या होता है, जो हमारी क्लच प्लेट होती है, क्लच प्लेट की संख्या अधिक रहती है। क्लच प्लेट की संख्या क्या रहती है, अधिक रहती है, कई क्लच प्लेट लगी होती हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, multi plate plate clutch. Torque converter, torque converter क्या पूछा है कि टार्क कन्वर्टर क्या करता है, तो इंजन की शक्ति को बढ़ाने का काम करता है। इंजन की शक्ति को बढ़ाना, ठीक है, टार्क कन्वर्टर का यही काम होता है। पॉइंट नंबर बारह है, किस गेज का प्रयोग क्लच प्लेट को चेक करने में होता है। बहुत ही ज्यादा यह आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। किस गेज का प्रयोग जो है क्लच प्लेट को चेक करने के लिए किया जाता है, तो ये किया जाता है डायल गेज। डायल गेज का जो प्रयोग है वो क्लच प्लेट को चेक करने में किया जाता है। अगला जो है इसमें पूछा है कि कार्क प्लेट के दोनों तरफ किस, सॉरी, क्लच प्लेट के दोनों तरफ किस पदार्थ की लाइनिंग होती है। मैंने अभी आपको बताया फ्रिक्शन लाइनिंग होती है, वो किस पदार्थ की होती है, तो देखिए कार्क की हो सकती है, चमड़े की हो सकती है, या फैब्रिक एस्बेस्टस एस्बेस्टस वहाँ ब्रेक में भी यूज हो रहा था, आप लोग को याद होगा, तो उसी का जो उपयोग फैब्रिक एस्बेस्टस का उपयोग हम लोग यहाँ पे भी करते हैं। चौदह नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि विद्युत चुंबकीय clutch में फ्लाई व्हील पर क्या बना होता है। देखिए मैं आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि बोर्ड जो है छोड़ दिया करिए थोड़ा सा, जिससे आपको सभी चीज़ें क्या है दिखे प्रॉपर, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बगल हो गया हूँ कि आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लें और सभी चीज़ें आपको अगर पढ़ना चाहें लिखना चाहें तो प्रॉपर दिख भी रही हैं। देखिए चौदह नंबर का ही जो प्रश्न है ये आपसे पूछा गया है कि विद्युत चुंबकीय clutch में फ्लाई व्हील पर क्या बना होता है। तो फ्लाई व्हील पर क्या बना होता है विद्युत चुंबकीय चक में? तांबे की तार की क्या रहती है, वाइंडिंग रहती है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ तांबे की, तांबे के तार की वाइंडिंग रहती है, वाइंडिंग रहती है, ठीक है। जिससे क्या होता है कि जब उसमें इलेक्ट्रिक धारा, धारा का प्रवाह होता है तो फ्लाई व्हील में, तो फ्लाई व्हील क्या करता है, जो इस clutch प्लेट को मैग्नेट की तरह काम करने लगता है और clutch जो कवर प्लेट है उसको अपनी तरफ खींच, खींच लेता है, ठीक है। तो उस तरीके से इंगेज और डिसंगेज होता है हमारा clutch, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट जो है ले सकते हैं। चौदह पॉइंट्स मैंने लिखा है, कुछ और पॉइंट्स भी हैं जो मैं आपको लिखा सकता हूँ, ठीक है। तो एक दो पॉइंट और लिख लीजिए, बाकी जो आपको पीडीएफ मिलेगा उसमें सभी प्रश्न जो है रहेंगे, ठीक है। जैसे एक पॉइंट है पंद्रह नंबर लिख लीजिए कि सिंपल प्रश्न है कि clutch कहाँ पे लगा होता है, ठीक है। बाकी जो है आप लोग अपने से क्वेश्चंस करिए और कोई भी अगर प्रश्न आपका नहीं हो पाता है तो आप ज़रूर कमेंट करिए, मैं उसका जो है रिप्लाई दूंगा। और कोई पर्सनल अगर प्रश्न है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सोलह पंद्रह नंबर का पॉइंट है, clutch इंजन तथा, इंजन तथा किसके बीच लगा होता है, किसके बीच लगा होता है। तो clutch इंजन तथा किसके बीच लगा होता है, गियर बॉक्स। मैंने फिगर में आप लोगों ने देखा ही होगा, इसीलिए मैं फिगर बनवाता हूं सभी चीज़ों का, क्योंकि आधे प्रश्न लगभग आपके कहाँ से बनते हैं, फिगर से बनते हैं, चाहे वो इंजन हो, चाहे कूलिंग सिस्टम हो, चाहे वो ब्रेकिंग सिस्टम हो, चाहे clutch हो। तो फिगर अगर आपने समझ लिया तो आपका आधा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और आधे प्रश्न भी जो है आपके हो जाएंगे। तो इसी तरीके के जो प्रश्न है clutch से पूछे जाते हैं। उम्मीद करता हूँ सभी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, ताकि जो भी अगला वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिए, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।